Saas Bahu ki Ganesh Chaturthi. Mithapur गांव में विमला अपनी बहू सुजाता के साथ रहती थी। विमला के बेटे नरेश के जन्म के कुछ साल बाद ही उसके पति की एक हादसे में जान चली गई थी। विमला ने दूसरों के घरों में काम करके बड़ी मुश्किलों से अपने बेटे नरेश को पाला और गांव के ही सरकारी स्कूल में दसवीं तक की पढ़ाई करवाई। अब नरेश की शहर के एक सोसाइटी में गार्ड की नौकरी लग गई, इसलिए नरेश शहर में रहता था और विमला अपनी सुजाता के साथ गांव में रहती थी। कभी कभी छुट्टियों में नरेश गांव आता।
माँ, सुजाता, मुझे तुम लोगों की बहुत याद आती है। तुम लोग भी मेरे साथ शहर चलो, हम तीनों एक साथ रहेंगे। मेरा वहां अकेले दिल नहीं लगता है।
ना बेटा, मैं तो अपना घर छोड़कर कहीं नहीं जाऊंगी, तू बहू को अपने साथ ले जा। नहीं माँ जी, मैं आपको अकेले छोड़कर कहीं नहीं जाऊंगी, नहीं तो आपको घर के सारे काम अकेले करने पड़ेंगे। अब आपके आराम करने की उम्र है, बप्पा चाहेंगे तो हम लोग जल्द एक साथ रहेंगे।
ठीक है, जैसा तुम लोग ठीक समझो।
विमला और सुजाता दोनों सास बहू की खूब अच्छी बनती थी। दोनों एक दूसरे का बहुत ख्याल रखती थी। सुजाता तो विमला को घर का कुछ काम भी नहीं करने देती थी। उन दोनों का प्यार देखकर नरेश के दिल को तसल्ली मिलती थी। नरेश अपनी सैलरी का आधा हिस्सा उन्हें देकर शहर वापस चला गया। विमला और सुजाता भी कम पैसों में घर चला लेती थी और आराम से रह रही थी। विमला की बहू सुजाता भगवान गणपति की बहुत बड़ी भक्त थी। वो रोज सुबह नहा धोकर घर में रखी भगवान गणपति की मूर्ति की पूजा किया करती थी। एक दिन, जय गणेश जय गणेश जय गणेश देवा, माता जाकी पार्वती पिता महादेवा। हे भगवान, आप तो विघ्न हरता हो, सबके दुख दूर करते हो, मेरा भी दुख दूर कर दो, मेरी गोद भर दो प्रभु, मेरी गोद भर दो। इतना कहकर सुजाता की आंखों में आंसू आ जाते हैं। विमला भी सुजाता के बगल में बैठकर भगवान गणपति की पूजा कर रही थी। बहू की आंखों में आंसू देखकर विमला बोली, जी छोटा मत कर सुजाता, बप्पा तेरी गोद भी जरूर भरेंगे। भगवान के घर में देर होता है लेकिन अंधेर नहीं, थोड़ा सब्र कर। सुजाता रोते हुए कहती है, कितना सब्र करूं माँ जी, शादी के छह साल हो गए, लेकिन मैं अब तक माँ ना बन सकी। इस घर में खुशियां न जाने कब आएंगी। विमला अपनी बहू सुजाता को समझा ही रही थी कि पड़ोस का श्यामलाल उनके घर आया। अरे श्यामलाल, कैसे आना हुआ?
अब काकी, शहर से नरेश का फोन आया था, वो कल सुबह गांव आ रहा है।
अरे इतनी जल्दी? अभी पिछले हफ्ते ही तो वो शहर गया है, उसने कुछ बताया नहीं, क्या बात है?
नहीं काकी, उसने मुझे कुछ नहीं बताया। हाँ, थोड़ा परेशान लग रहा था। अच्छा, अब मैं चलता हूँ, मुझे खेत पर भी जाना है।
श्यामलाल की बात सुनकर दोनों सास बहू चिंता में पड़ जाती हैं। सुजाता भगवान गणपति के आगे हाथ जोड़कर कहती है, हे गणपति, मेरे पति की रक्षा करना, उन्हें हर मुश्किल से बचाओ। सुजाता, तू परेशान क्यों होती है? नरेश को आने दे, उससे पूछेंगे कि क्या बात है। ठीक है माँ जी। अगले दिन सुबह नरेश घर आ जाता है। ये लीजिए, पानी पी लीजिए। सुजाता नरेश के चेहरे पर चिंता की लकीरें साफ़ पढ़ लेती है। क्या बात है जी, आप इतनी जल्दी कैसे आ गए? अभी पिछले हफ़्ते तो आप शहर गए थे।
माँ और सुजाता, परेशानी की बात तो है ना।
बात क्या है बेटा, खुलकर बोल।
माँ, मेरी नौकरी चली गई है।
क्या? लेकिन क्यों? आप तो अपना काम अच्छे से कर रहे थे ना?
जिस सोसाइटी में मैं गार्ड की नौकरी कर रहा था, वहाँ चोरी हो गई और लापरवाही का आरोप लगाकर उन लोगों ने मुझे नौकरी से निकाल दिया। अब उन लोगों ने दूसरा गार्ड भी रख लिया है। माँ, सुजाता, अब घर का खर्चा कैसे चलेगा? मैं हर महीने तुम लोगों को पैसे देता था, वो पैसे अब नहीं दे पाऊँगा।
आप चिंता मत कीजिए जी, बप्पा हमें कोई ना कोई रास्ता ज़रूर दिखाएँगे। आप नहा धोकर खाना खा लीजिए और आराम कीजिए। नरेश को खाना खिलाकर दोनों सास बहू आपस में बात करने लगती हैं। माँ जी, अब हम क्या करें? मैं तो पहले से ही संतान न होने के दुख से परेशान थी। अब तो इनकी नौकरी भी चली गई। भगवान गणपति ने एक दुख दूर करने की बजाय दूसरा दुख दे दिया। सुजाता बेटा, इस तरह से हिम्मत नहीं खोते हैं। तू बप्पा की इतनी बड़ी भक्त होकर ऐसी बातें कर रही है। देखना, बप्पा कोई ना कोई रास्ता ज़रूर निकालेंगे। नरेश को गाँव में ही कोई काम मिल जाएगा। दूसरे दिन नरेश गाँव में काम खोजने के लिए निकलता है और उसे गाँव के मुखिया के खेत की रखवाली का काम मिल जाता है।
काम बहुत मेहनत का है। तुम्हें दिन के अलावा रात में भी खेत की रखवाली करनी होगी। जी, हो जाएगा मालिक, आप बेफिक्र रहें।
अब नरेश दिन रात मुखिया के खेत की रखवाली करता। एक रात खेत में कुछ चोर घुस आए और अनाज की चोरी करने लगे। खेत से आ रही आवाजों को सुनकर नरेश अपनी लाठी लेकर उस तरफ़ भागा। नरेश को करीब आता देखकर चोरों ने उसकी आँखों में लाल मिर्च फेंक दी और वहाँ से भाग गए। नरेश की आँखों में काफ़ी जलन होने लगी और वो दर्द से चीखने लगा। उसकी आवाज़ सुनकर मुखिया के घर के नौकर वहाँ आए और उसे उसके घर पहुँचा दिया। नरेश को कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा था। गाँव में डॉक्टर ना होने के कारण नरेश की आँखों का सही इलाज ना हो सका और नरेश की आँखों की रोशनी चली गई। लापरवाही का आरोप लगाकर मुखिया ने भी उसे काम से निकाल दिया। सुजाता और विमला पर तो जैसे दुखों का पहाड़ टूट पड़ा। माँ जी, अब हम क्या करें? बेटा सुजाता, अब हमें ही कुछ काम करना पड़ेगा, नहीं तो हमारे पास खाने के लिए भी कुछ नहीं बचेगा। माँ जी, मैं बाहर काम की तलाश में जाती हूँ, आप घर पर इनका ख्याल रखना।
सुजाता गांव में घूम घूम कर काम मांगने लगी, लेकिन उसे किसी ने काम नहीं दिया। शादी के छह साल बाद भी तुझे तो बच्चा नहीं हुआ। हम ऐसी औरत की परछाई भी अपने घर में नहीं पड़ने देंगे। हमारे घर में तेरे लिए कोई काम नहीं है।
अरे तुझसे कौन काम करवाएगा भाई, हैं? हमारे घर में भी बहू बेटियां हैं, कहीं उन पर तेरी काली परछाई पड़ गई तो उन्हें भी औलाद का सुख नसीब नहीं होगा। हाँ।
लोग सुजाता को देखकर मुंह फेर लेते। लोगों की कड़वी बातें सुनकर सुजाता दुखी मन से अपने घर लौट आई। क्या हुआ बहू, कहीं काम मिला कि नहीं? नहीं माँ जी, बप्पा ने मुझे औलाद का सुख नहीं दिया और यही बात मेरे लिए अभिशाप बन गई है। लोग मुझे बांझ बोलकर अपने घर में घुसने भी नहीं दे रहे हैं। ऐसा ही चलता रहा तो हम लोग भूखे मर जाएंगे। उसकी नौबत नहीं आएगी। तुझे काम नहीं मिला तो क्या हुआ, मुझे तो काम मिल सकता है। लेकिन माँ जी, अब आपकी आराम करने की उम्र है। कोई बात नहीं बहू, सब समय का फेर है। आराम करूंगी तो घर कैसे चलेगा। बेचारी बूढ़ी सास लोगों के घर काम मांगने के लिए जाती है। उसे दूसरों के घरों में काम तो मिल जाता है, लेकिन लोग उसे भी ताने मारते थे। ये वही विमला है ना जिसकी बहू को बच्चा नहीं हो रहा है? हाँ हाँ, इसकी बहू बांझ है, उसे कहीं काम नहीं मिला तो इसे काम करना पड़ रहा है। लोगों की बातें सुनकर विमला बहुत दुखी रहती थी, लेकिन वो मजबूर थी। अगर वो काम नहीं करती तो उसे और उसके परिवार को दो वक्त की रोटी भी नसीब नहीं होती। एक दिन, माँ जी, मुझे आपका दूसरों के घरों में काम करना अच्छा नहीं लगता, लेकिन मैं क्या करूं? बप्पा सब ठीक कर देंगे बेटा, तू तो बप्पा की भक्त है, ऐसे विश्वास मत खोया कर। गणेश चतुर्थी आने ही वाली है। मैंने सुना है कि इस बार की गणेश चतुर्थी में बेहद शुभ संयोग बन रहा है। पंडित जी बता रहे थे कि इस बार जो भी सच्चे मन से गणेश चतुर्थी की पूजा करेगा, भगवान गणेश उसकी सारी मनोकामना पूरी करेंगे। माँ जी, मैं तो रोज भगवान गणेश की पूजा करती हूँ, लेकिन गणेश चतुर्थी की पूजा करने के लिए काफी सारी तैयारियां करनी होगी। हमें तो मुश्किल से दो वक्त की रोटी मिलती है, हमारे पास पूजा के लिए इतने पैसे कहाँ से आएंगे? भगवान गणपति हमारी मदद जरूर करेंगे। तू सिर्फ पूजा की तैयारी कर, हम अपनी हैसियत के अनुसार गणेश चतुर्थी की पूजा करेंगे। पूरे गांव में गणेश चतुर्थी का त्योहार बड़े धूमधाम से मनाया जाता था। विमला ने अपनी मालकिन से गणेश चतुर्थी की पूजा के लिए कुछ पैसे उधार मांगे। हाँ हाँ विमला, क्यों नहीं, ये लो पैसे और तुम भी गणेश चतुर्थी की पूजा करो। पैसे लेकर विमला खुशी खुशी अपने घर आ जाती है और सुजाता को पैसे देकर कहती है, देख सुजाता, मैंने कहा था ना कि बप्पा हमारी मदद जरूर करेंगे। माँ जी, इन पैसों से गणेश चतुर्थी की पूजा हो जाएगी। और सुजाता पूजा की तैयारी में जुट जाती है। उसने पूरे घर की साफ सफाई करके घर को चमका दिया। भगवान गणेश की मूर्ति की भी सफाई करके पूजा स्थान को फूलों से सजा दिया। माँ जी, हमारे पास जितने पैसे हैं उनसे देसी घी नहीं आएंगे, फिर हम प्रसाद के लिए मोदक कैसे बनाएंगे?
कोई बात नहीं बहू, हम बिना देसी घी के ही बेसन और गुड़ के मोदक बनाएंगे। सुजाता थोड़े से बेसन और गुड़ खरीद कर लाती है और घर में ही प्रसाद का मोदक बनाती है। दोनों सास बहू मिलकर भक्तिभाव से गणेश चतुर्थी की पूजा करती हैं। वक्रतुंड महाकाय सूर्यकोटि समप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा। वक्रतुंड महाकाय सूर्यकोटि समप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा। विमला और सुजाता दोनों सास बहू पूरे विधि विधान से गणेश चतुर्थी की पूजा संपन्न करती हैं। पूजा के बाद विमला नरेश और सुजाता को प्रसाद का मोदक खाने के लिए देती है, लेकिन मोदक खाते ही सुजाता को उल्टियां आने लगती। हे भगवान, ये क्या हो गया? कहीं इस मोदक में कुछ गड़बड़ तो नहीं?
अरे माँ, यही मोदक तो मैंने भी खाए हैं। गड़बड़ होती तो मुझे भी उल्टियां होती।
विमला दौड़ी दौड़ी जाती है और वैद्य जी को बुलाती है।
बप्पा का धन्यवाद करो विमला, तुम्हारे घर में खुशियां आने वाली हैं। तुम दादी बनने वाली हो।
वैद्य जी की बात सुनकर सभी बहुत खुश होते हैं। विमला ये खुशखबरी देने के लिए दौड़ी दौड़ी अपनी मालकिन के घर जाती है। बहुत खुशी की बात है विमला, ये सब बप्पा के आशीर्वाद से हुआ है। तेरे लिए एक और खुशखबरी है, मेरा बेटा विदेश से आया है और वो आंखों का डॉक्टर है। वो तेरे बेटे नरेश की आंखों का इलाज कर देगा। मालकिन के बेटे ने नरेश की आंखों का इलाज किया।
बधाई हो, आपकी आंखों की रोशनी वापस आ गई है। अब आप एक अच्छी जिंदगी जी सकते हैं। अच्छी जिंदगी क्या जिएंगे मालिक, गार्ड की नौकरी ही मिलेगी। मैं ज्यादा पढ़ा लिखा तो हूं नहीं, सिर्फ दसवीं पास हूं। आप दसवीं पास हैं तो आपको सरकारी कंपनी में गार्ड की नौकरी मिल सकती है। वहां आपको अच्छी तनख्वाह भी मिलेगी।
डॉक्टर ने नरेश को सही रास्ता दिखाया और सरकारी कंपनी में गार्ड की नौकरी के लिए आवेदन करना भी सिखा दिया और कुछ महीनों के इंतजार के बाद नरेश को मोटी तनख्वाह पर एक सरकारी कंपनी में गार्ड के पद पर रख लिया गया। देख सुजाता, मैंने कहा था कि बप्पा सब ठीक कर देंगे। ये सब गणेश चतुर्थी की पूजा का फल है। बप्पा ने खुश होकर हम पर कृपा की है। हाँ माँ जी, जय गणपति की जय। गणपति बप्पा मोरया, अगले बरस तू जल्दी आ। <laughs> गणपति बप्पा की कृपा से विमला और सुजाता के सारे दुख और उनकी गरीबी के दिन दूर हो गए। कुछ दिनों बाद नरेश को कंपनी की तरफ से रहने के लिए घर भी मिल गया और उसने सुजाता और विमला को भी शहर बुला लिया। नौ महीने बाद सुजाता ने एक प्यारे से बेटे को जन्म दिया, जिसका नाम विनायक रखा।